नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप MS Office का कोई भी पैकेज 2007 हो, चाहे 2013 हो, चाहे 2019 हो, चाहे 2021 हो, यानी कोई भी आप वर्जन यूज करते हैं और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है या उसको आप परचेस करते हैं या आपको ख़रीदना पड़ता है, काम नहीं करता है, ये सारा आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो आज इस वीडियो को देखने के बाद ये सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पे कंप्लीट बने रहिएगा तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि इसमें आपको टोटल बताएंगे कि आप कैसे यूज कर सकते हैं MS word को। यानी आज आपको MS word को प्रॉपर तरीके से बताएंगे कि आप उसको free में कैसे यूज कर सकते हैं बिना उसको purchase kiye. तो आज आप वीडियो में बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि अगर आप इजी तरीके से, अगर आप मान लीजिए गूगल क्रोम पे आपको लेके चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा गूगल क्रोम है। इसमें सबसे पहले आप टाइप करिए MS word. यहाँ पे आप टाइप करिए MS word. आप जैसे यहाँ पे MS word टाइप करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला जो आपकी, अ, MS word download पे क्लिक करिए। उसके बाद इसमें देखिए MS word यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दे रहा है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो इसकी ऑफिशियल website है माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम, इस पे सबसे पहले आना है। जैसे दोस्तों इस पे आएंगे उसके बाद आपको क्या होगा कि यहाँ पे आने के बाद आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद लेकिन जैसे यहाँ पे डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको purchase करने के लिए कराया, जैसे यहाँ पे, अ, सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ में। तो दोस्तों आपको देखिए सजेशन तो यही करेंगे कि आप purchase कर सकते हैं, आपके लिए और बेटर रहेगा। लेकिन ऐसे सिचुएशन में आपके पास अमाउंट नहीं, तब भी आप कैसे इसको यूज कर सकते हैं। उसको लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले अगर आप विंडो 7 या विंडो 10 या विंडो 11 यूज करते हैं, यानी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो उसमें एक फीचर्स हमेशा ऑन रहता है और वो फीचर्स है wordpad का। अब इसको कैसे आप यूज कर सकते हैं, काम सबका सेम रहता है दोस्तों। अब उसको यूज करना आपको बताएंगे। तो आपको क्या करना है कि यूज करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे सबसे पहले विंडो बटन प्रेस करना है एंड इसमें टाइप करना है word, W O R D and P A D, इतना टाइप करना है। आप दोस्तों देख सकते हैं ये है wordpad, इस पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सेम इंटरफेस जैसे हम लोग का ms word 2007 13 इस तरीके से रहता है, सेम उसी तरीके से इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सारा काम आप कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें कुछ चीज़ें ऐसे हैं जो एडवांस आपको नहीं मिलेगा, लेकिन सारा चीज़ इससे आप मैनेज कर सकते हैं जो जो आपको इम्पोर्टेंट इसमें होता है। जैसा कि दो, दोस्तों यहाँ पे दो टाइप मिलते हैं, होम एंड व्यू, तो इन दोनों से आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे कोई भी आप रिज्यूम बना सकते हैं या कोई आप मैटर लिख सकते हैं यहाँ पे, यानी आप अपना काम इसमें भी इजी तरीके से कर सकते हैं विदाउट डाउनलोड किए और विदाउट आप वहाँ से purchase kiye. तो दोस्तों यही हम कर रहे हैं कि अगर आप ऐसे सिचुएशन में हैं, अगर आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन नहीं है या आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं या उसको purchase नहीं करना चाहते हैं, तो आप इसका माइक्रोसॉफ्ट जो wordpad है इसका आप इजी तरीके से यूज कर सकते हैं। सेम प्रोसेस काम करता है। तो यही हम जानकारी देने वाले थे दोस्तों कि आप इस पर काम कर सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपके पास ऐसा सिचुएशन आ जाए तो आप इसमें काम कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे आपको इन्फॉर्मेशन वीडियो लाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे और नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए जय हिंद।